हेलो दोस्तों, तो गाइस हाल ही में sourav joshi घर पे चोर घुस आए थे, उनके घर पे चोरी हुई थी और इस खबर के बारे में हल्द्वानी के कई न्यूज़पेपर में ये खबर छपी थी। हल्द्वानी के एक मीडिया न्यूज़ चैनल पर भी इसके बारे में बताया गया था और हल्द्वानी के जो पुलिस प्रशासन है उनका भी इसके ऊपर रिएक्शन आया था। अब यहाँ पर दोस्तों इतना कुछ हो चुका है, लेकिन sourav joshi vlogs ने अभी तक एक बार भी अपने व्लॉग वीडियो में उनके घर में चोरी हुई थी इस चीज़ को लेकर के एक बार भी जिक्र नहीं किया है, इसके बारे में अपना कोई भी रिएक्शन नहीं दिया है। अब यहाँ पर दोस्तों sourav joshi के रिएक्शन ना देने की दो वजह हो सकती है। पहली वजह ये कि इस चोरी में sourav joshi घर से जो भी सामान चोरी हुआ है उस सामान के चोरी होने से sourav joshi vlogs को कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इसलिए शायद वो इस चोरी के बारे में अपने ब्लॉग वीडियो में ना बताना चाहते हो। दूसरा दोस्तों रीजन ये कि अगर sourav joshi अपने ब्लॉग वीडियो में उनके घर पे चोरी हुई है ऐसा बताते हैं तो बहुत सारे लोग sourav joshi को ही ट्रोल करेंगे कि आप अपने ब्लॉग वीडियो में अपने घर की पूरी डिटेल, पूरी जानकारी, पूरा लाइफस्टाइल आप दिखाते हो, तो आपके घर में तो ऐसी घटना होनी ही थी, और दिखाओ अपने ब्लॉग वीडियो में अपनी फैमिली स्टाइल, अपनी लाइफ स्टाइल और अपने घर की पर्सनल चीज़ें। तो यहाँ पर दोस्तों शायद यही दो कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से sourav joshi अपने ब्लॉग वीडियो में उनके घर पर चोरी हुई है इस मैटर को लेकर के वो बात करना नहीं चाहते हैं। बाकी दोस्तों अगर ये चोरी किसी मिडिल क्लास फैमिली के घर में होती तो उनको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है इससे, क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली में पैसे कमाना बहुत मुश्किल होता है और काफ़ी ज़्यादा समय भी लगता है। अगर किसी चीज़ को लेना हो तो उसके लिए पैसे जमा करना पड़ता है और फिर आप लोग उस चीज़ को ले पाते हो। बाकी दोस्तों अगर आप लोग घर बैठे ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हो तो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ एक एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है KTOL एप्लीकेशन। आप लोग उससे घर बैठे आराम से पैसे कमा सकते हो। यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोग को दो एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप लोग सिर्फ आप लोग को ट्रांजेक्शन करना है और आप लोग पैसे कमा सकते हो। पहला दोस्तों जो एप्लीकेशन है उसका नाम है KTOL एप्लीकेशन और दूसरा जो एप्लीकेशन उसका नाम है HUBCOIN एप्लीकेशन। अब ये दोस्तों HUBCOIN KTOL का पार्टनर एप्लीकेशन है और एक तरह से आप लोग ये भी कह सकते हो कि ये इसका एक वॉलेट अकाउंट है। तो पहले दोस्तों मैं आप लोग को ये बताता हूँ कि KTOL एप्लीकेशन कैसे काम करता है और ये कंपनी क्या काम करती है। दोस्तों मान लो कोई व्यक्ति अगर अमेरिका में रहता है और वो अगर फ्लिपकार्ट से कोई सामान परचेस करता है तो वो बंदा तो मतलब कि यूएस में है, तो वहां से अगर वो पेमेंट करेगा तो यूएस डॉलर यानी कि फॉरेन करेंसी में वो पेमेंट करेगा। लेकिन दोस्तों फ्लिपकार्ट जो पेमेंट एक्सेप्ट करती है वो इंडियन करेंसी में एक्सेप्ट करती है। तो ऐसे में दोस्तों होगा क्या कि इन दोनों के बीच में एक कंपनी को आना पड़ेगा जो मतलब कि इन दोनों का ट्रांजेक्शन कराएगी। तो ऐसे केस में दोस्तों KTOL कंपनी बीच में आती है और ये लोग का जो भी ट्रांजेक्शन होता है वो KTOL एप्लीकेशन के द्वारा होता है और KTOL एप्लीकेशन इस मतलब के काम के लिए एक या दो परसेंट यूजर से लेती है। और ऐसे में दोस्तों जो भी मतलब ट्रांजेक्शन का काम होता है वो हमारे जैसे यूजर काम करते हैं जो इस ऐप को यूज़ करते हैं तो उनको मतलब ट्रांजेक्शन का कमीशन मिलता है 0.5% जितना वो अमाउंट यहाँ से वहाँ ट्रांजेक्शन करते हैं उसका। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को मोबाइल की स्क्रीन में बताता हूँ कैसे आप लोग को इस ऐप के अंदर अकाउंट बनाना है, कैसे आप लोग को मतलब कि दोनों एप्लीकेशन को ज्वाइन करना है और कैसे आप लोग को अर्निंग करना है। चलो मैं आप लोग को पूरा प्रोसेस इसी वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप लोग को दोनों एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और आप लोग को इनके लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगी।
इंस्टॉल करने के लिए KTOL की वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहां पर डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड एंड इंस्टॉल भी कर सकते हैं।
यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले KTOL एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर आप लोग को रजिस्टर करना है। तो यहाँ पर आप लोग को आपका मोबाइल नंबर डालना है और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड आएगा उसको डालना है। नीचे आप लोग को एक, आपका एक पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर ऑप्शन है इनवाइट कोड का, तो आप लोग को इनवाइट कोड मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग को कोड यहाँ पर डाल देना है और कंफर्म पे क्लिक करके आप लोग को आपका अकाउंट बना लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने KTOLL के एप्लीकेशन में अब अकाउंट बना लिया है। अब दोस्तों हम लोग अकाउंट बनाते हैं HUBCOIN के एप्लीकेशन में। तो आप लोग को दोस्तों ओपन करना है HUBCOIN एप्लीकेशन और यहाँ पर एकदम ईजी है। यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को आपका मोबाइल नंबर डाल देना है, उसके नीचे आप लोग को पासवर्ड डाल देना है और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड आएगा उसको डाल देना है और यहाँ पर नीचे आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है और आपका अकाउंट यहाँ पर बन करके रेडी हो चुका है। अब ये दोस्तों जो हमारा हब अकाउंट है ये एक तरह का वॉलेट अकाउंट है, तो इसके अंदर दोस्तों एक स्पेशल पासवर्ड होता है जो आपको मतलब डालना पड़ेगा। तो उसके लिए आप लोग को जाना है इसकी सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है ट्रांजेक्शन पासवर्ड, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोग को छह आंकड़े का कोई पासवर्ड सिलेक्ट कर लेना है और ये पासवर्ड आप लोग को याद रखना है, ये पासवर्ड आपको भूलना नहीं है क्योंकि ये पासवर्ड आप लोग को आगे बहुत काम आने वाला है। तो यहाँ पर गाइस अकाउंट बनाने का काम पूरा हो चुका है। अब हम लोग को इन दोनों अकाउंट को एक दूसरे से लिंक करना है, यानी कि बाइंडिंग करना है। तो दोस्तों अकाउंट लिंक करने के लिए आप लोग को सबसे पहले जाना पड़ेगा HUBCOIN के एप्लीकेशन में। उसके बाद वहां पर आप लोग को जाना है रिसीव वाले ऑप्शन पे और यहां पर सबसे नीचे आप लोग के सामने वॉलेट एड्रेस का ऑप्शन आएगा, तो यहां पर आप लोग को इस कोड को कॉपी कर लेना है। उसके बाद आप लोग को KTOL के एप्लीकेशन में जाना है और यहाँ पर ऑप्शन है और यहाँ पर पांचवें नंबर पर एक ऑप्शन है यूएसडीटी रिसीविंग एड्रेस, तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है और क्लिक करते यहाँ पे आपके सामने एक प्लस का आइकन, उसको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने अकाउंट नेम और एड्रेस का ऑप्शन आ चुका है। तो एड्रेस पे आप लोग को उसी कोड को पेस्ट कर देना है और अकाउंट नेम में और अकाउंट नेम में आप लोगों को आपका नाम लिख देना है और यहाँ पर आप लोगों को सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरह से हमारे दोनों एप्लीकेशन एक दूसरे से लिंक हो चुके हैं, बाइंडिंग हो चुके हैं। चलिए दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग को अर्निंग कैसे करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को KTOL के एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर हम लोग KTOL के एप्लीकेशन में अकाउंट बनाया था। तो यहाँ पर हमको एक डॉलर मतलब कंपनी की तरफ से दिया गया था। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है बैलेंस यूएसडीटी वन, यानी कि हमारे पास एक डॉलर है अभी। और यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने एक और ऑप्शन है जिसका नाम है ऑर्डर क्रेडिट और यहाँ पर दोस्तों दस लिखा हुआ है, यानी कि हमारे पास दस ऑर्डर क्रेडिट्स हैं। अभी दोस्तों ऑर्डर क्रेडिट क्या होता है चलिए मैं आप लोग को इसके बारे में डिटेल में बताता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आप लोग को पहले बताया था कि यहाँ पर हम लोग ट्रांजैक्शन करके पैसे कमा सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम लोग एक बार एक डॉलर ट्रांजैक्शन करते हैं तो हमारे पास दस क्रेडिट है, दस ऑर्डर क्रेडिट है, तो उसमें से एक ऑर्डर क्रेडिट हट जाएगा, यानी कि एक डॉलर बराबर एक क्रेडिट। यानी कि अगर हमको दस मतलब कि यूएसडीटी कॉइन भेजने हैं तो हमारे पास दस ऑर्डर क्रेडिट होना चाहिए। अब दोस्तों आप लोग के पास जितना ज़्यादा ऑर्डर क्रेडिट होगा उतनी ही ज़्यादा आप लोग के यहाँ पर अर्निंग होने वाली है, उतना ही ज़्यादा आप लोग को यहाँ पर प्रॉफिट मिलने वाला है। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग ऑर्डर क्रेडिट को परचेज भी कर सकते हो, जिससे होगा क्या कि आपके पास अगर ज़्यादा मतलब कि ऑर्डर क्रेडिट होंगे तो आप लोग ज़्यादा ट्रांजेक्शन कर पाओगे और ज़्यादा प्रॉफिट आप लोग को होने वाला है। तो आप लोग कैसे मतलब कि ऑर्डर क्रेडिट परचेज कर सकते हो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले मैं आप लोग को एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप लोग और यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग ऑर्डर क्रेडिट मतलब कि परचेस करते हो तो जो भी मतलब कि आपने अमाउंट दे करके परचेस किया होगा वो अमाउंट दोस्तों आप लोग को चार दिन के बाद आपके मेन अकाउंट में, KTOL के मेन अकाउंट में मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मतलब कि आपका जो भी मतलब कि चालीस डॉलर, पचास डॉलर, चालीस यूएसडीटी कॉइन, पचास यूएसडीटी कॉइन, जो भी मतलब कि आप लोगों ने दे करके परचेस किया होगा वो सारा कॉइन आप लोग को रिफंड हो जाएगा चार दिनों के बाद। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग क्रेडिट ऑर्डर कार्ड कैसे परचेस कर सकते हो, चलिए मैं आप लोग को वीडियो में दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को परचेस करने में बहुत ही आसानी हो। यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले KTOL के एप्लीकेशन में आ जाना है, ऑर्डर कार्ड्स का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे कार्ड आने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग को सेकंड नंबर का जो फोर डेज का कार्ड है उसको आप लोग को सिलेक्ट करना है और उसको सिलेक्ट करते यहाँ पर आपके सामने और भी ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन है सेकंड नंबर का पचास यूएसडीटी फॉर फोर डेज और इसमें आप लोग को एक सौ नब्बे डेली ऑर्डर क्रेडिट मिलने वाले हैं, यानी कि आप लोग को चार दिन तक यहाँ पर ऑर्डर क्रेडिट मिलने वाले हैं और आप लोग को चार दिन तक मिलेंगे और इसके लिए आप लोग को पचास यूएसडीटी यानी कि पचास डॉलर देने पड़ेंगे। और चार दिन बाद दोस्तों जैसे आप लोग का मतलब कि टाइम पतेगा आप लोग को पचास यूएसडीटी आपके KTOL के अकाउंट में वापस भी आ जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसको परचेस कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर गाइस मेरे पास अभी करीबन 84 यूएसडीटी पड़ा है। तो मैं इसको परचेस करूंगा तो परचेस में मैं क्लिक करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे सामने ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाता है, यानी कि मैंने परचेस कर लिया है। और अब मैं बाहर आ जाता हूँ होम पे और यहाँ पर आने के बाद मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास अभी दस ऑर्डर क्रेडिट थे, लेकिन यहाँ पर मेरे पास अब दो सौ ऑर्डर क्रेडिट हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने पचास यूएसडी कॉइन दे करके एक दिन के एक सौ नब्बे ऑर्डर क्रेडिट खरीदे हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मेरे पास करीबन 200 ऑर्डर क्रेडिट कॉइन हो चुके हैं, यानी कि मैं एक दिन में करीबन 200 डॉलर का ट्रांजैक्शन कर सकता हूँ।
लेकिन दोस्तों ऑर्डर क्रेडिट खरीदने के लिए KTOL में बैलेंस होना भी तो चाहिए। तो बैलेंस बढ़ाने के लिए आप KTOL में जाएं, फिर कैश डिपॉजिट पे क्लिक करें, अपना अमाउंट डालें, उसके बाद KTOL ऐप का यूपीआई आईडी कॉपी करिए और अपने ऑनलाइन पेमेंट एप्लीकेशन में जा करके यूपीआई आईडी पेमेंट कर दीजिए। याद रहे दोस्तों, पेमेंट के बाद ट्रांजैक्शन की आईडी को कॉपी कर लीजिए, फिर वापस यहां आकर के पेस्ट करके सेंड पर क्लिक कर दीजिए। बस अब आपके KTOL एप्लीकेशन में पैसे आ गए हैं।
तो अब मैं दोस्तों आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग को अब ट्रांजैक्शन कैसे करना है और अर्निंग कैसे करनी है। चलो मैं आप लोग को बताता हूँ। यहाँ पर गाइस आप लोग को KTOL के एप्लीकेशन में आ जाना है। तो उसके लिए दोस्तों हम लोग को जाना पड़ेगा मार्केट वाले ऑप्शन में और मार्केट वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हो कि आपके सामने बहुत सारे यहाँ पर कलेक्ट करने के ऑप्शन आ रहे होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास करीबन चौंतीस यूएसडीटी है, तो हम लोग को कम से कम एक यहाँ पर लिख देना है और यहाँ पर मैक्सिमम करीबन 35 लिख देना है कि यहाँ पर हम लोग को इस तरह का ऑर्डर चाहिए कम से कम एक डॉलर का या फिर मैक्सिमम 35 डॉलर का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सबमिट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे कलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग को देखते रहना कि आप लोग को कितने अमाउंट का ट्रांजेक्शन करने पर कितना आपको यहाँ पर प्रॉफिट दिख रहा है। यहाँ पर आप लोग को लिखा हुआ दिख रहा होगा, तो ये आप लोग को चेक कर लेना है। और आपको जहाँ पर लगता है कि हाँ कि हाँ इतना अमाउंट ट्रांजेक्शन करने पर हमें इतने डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप लोग को उस वाले पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे पास करीबन चौंतीस यूएसडीटी कॉइन है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो ऑप्शन है तीस वाला, इस वाले को क्लिक करते हैं और हम लोग तीस USDT coin को ट्रांजेक्शन करने वाले हैं, उसका हम लोग को करीबन और उस पर करीबन हम लोग को 0.15 का प्रॉफिट होने वाला है। तो हम लोग यहाँ पर इसको क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा कंफर्म, तो आप लोग को कंफर्म पे क्लिक कर देना है। अब उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा, तो यहाँ पर कंप्लीटेड का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप लोग को दोस्तों क्लिक नहीं करना है। यहाँ पर दोस्तों आप लोग को वेट करना है और अब आप लोग को आ जाना है आपका जो हब कॉइन का जो एप्लीकेशन, और अब आप लोग को आ जाना है आप लोग के हब कॉइन के एप्लीकेशन में। और यहाँ पर आने के बाद होम स्क्रीन पर आप लोग को रिफ्रेश करते जाना है आपके वॉलेट में। और जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आपके सामने जो अमाउंट हमने वहां पर ट्रांजेक्शन किया था वो अमाउंट जब तक यहाँ पर आ नहीं जाता है तब तक आप लोग को यहाँ पर रिफ्रेश करते रहना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे वॉलेट में तीस डॉलर आ चुके हैं, यानी कि हमने जो ट्रांजेक्शन किया वो बिल्कुल सही तरीके से हुआ है और हमारे इस वाले अकाउंट में यहाँ पर तीस डॉलर आ चुके हैं। तो अब दोस्तों हम लोग आ जाते हैं KTOL के एप्लीकेशन पर। यहाँ पर कंप्लीट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको कंप्लीट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म का ऑप्शन, तो यहाँ पर भी आप लोग को क्लिक कर देना है। और अब आप लोग को आ जाना है होम स्क्रीन पर। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो my profit में यहाँ पर हम लोग को जीरो पॉइंट पंद्रह का प्रॉफिट हो चुका है। तीस डॉलर का हमने ट्रांजेक्शन तीस डॉलर का ट्रांजेक्शन किया इसलिए। और यहाँ पर नीचे देख सकते हो ऑर्डर क्रेडिट में अब दो सौ ऑर्डर क्रेडिट में से करीबन तीस ऑर्डर क्रेडिट कट चुके हैं, क्योंकि हमने तीस डॉलर का ट्रांजेक्शन कर लिया है। और यहाँ पर गाइस देख सकते हो हमारे पास करीबन चार डॉलर यूएसडीटी बचा है। अब दोस्तों आप लोग क्या करना है कि हमने जो पैसा तीस डॉलर वहां पर मतलब कि ट्रांजेक्शन किया उस पैसे को वापस हम लोग को KTOL के एप्लीकेशन में वापस से मंगाना है। जी हाँ दोस्तों, ये करना बहुत ही ईजी है और आप लोग इसी तरह पैसा कमाने वाले हो। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग को यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पे आना है यूएसडीटी डिपॉजिट के ऑप्शन में, और यहाँ पर आप लोग को अमाउंट लिख देना जितना आप लोग को मतलब कि डिपॉजिट करना हो। हमने तीस डॉलर किया था तो तीस में यहाँ पर मैंने लिख दिया। उसके बाद आपके सामने इस तरह कुछ ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आप लोग को ध्यान रखना कि आप लोगों को हब कॉइन का जो ऑप्शन है, हब कॉइन नीचे जो लिखा है हब कॉइन TRC20, आप लोग को उसी पर क्लिक करना है, क्योंकि वो हमारा वॉलेट अकाउंट है और हमने हमारे पैसों को वहीं पर भेजा था। तो यहाँ पर हम लोग उसी ऐप से वापस से पैसा मंगाने वाले हैं, तो यहाँ पर आप लोग को हब कॉइन पर क्लिक करना है और उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर पे का ऑप्शन है तो पे पे आप लोग को क्लिक करना है और डायरेक्ट आप लोग आपके हब कॉइन के एप्लीकेशन में आ जाओगे। और यहाँ पर आप लोगों से एक पासवर्ड पूछा जाएगा, तो यहाँ पर आप लोग को वो पासवर्ड डालना है जो मैंने आपको कहा था कि आप लोगों को याद रखना है, वो छह आंकड़े का पासवर्ड। तो वो पासवर्ड आप लोग को यहाँ पर डाल देना है और जो तीस डॉलर हमने कुछ देर पहले इस ऐप में डाले थे वो तीस डॉलर यूएसडीटी कॉइन वापस हमारे KTOL के एप्लीकेशन में रिटर्न आ चुके हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग को जीरो पॉइंट पंद्रह का प्रॉफिट भी हो चुका और जो हमने पैसे ट्रांजेक्शन किए थे वो हमारे KTOL के एप्लीकेशन में वापस भी आ चुके हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने देखा कि किस तरह से मैंने सिर्फ एक ट्रांजेक्शन करके करीबन 0.15 यूएसडीटी की अर्निंग कर ली है और मेरे पैसे को मतलब मैंने वहाँ भेजा और फिर मैंने वापस से मेरे ही अकाउंट में KTOL के एप्लीकेशन में वापस मंगा लिया। अब मैं फिर से इसी एप्लीकेशन को वहाँ भेजूंगा, फिर से मुझे कुछ कमीशन मिलेगा, फिर वापस से मैं यूँ मंगा लूँगा। तो इस तरह से आप लोग को पैसे को यहाँ से वहाँ ट्रांजेक्शन करना है और उससे जो भी मतलब कि प्रॉफिट होगा वो आपकी अर्निंग होगी, उसको आप लोग आराम से आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकते हो।
प्रूफ के लिए दोस्तों आप लोग यहाँ पर मेरा विड्रॉवल का स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो और अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर काफ़ी बढ़िया अर्निंग होती है।
अब यहाँ पर दोस्तों जो भी पैसा आप लोग कमाते हो, आप लोग चाहते हो कि अगर आपको आपके बैंक अकाउंट में भेजना है तो आप लोग को HUBCOIN में मतलब जाना है, वहाँ पर बैंक अकाउंट का ऑप्शन है तो वहाँ पर बैंक अकाउंट डाल देना है और वहाँ से बहुत ही आसानी से आप लोग पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। या फिर दोस्तों आप लोग बाइनेंस एप्लीकेशन में बहुत ही आसानी से जो भी आप लोग ने अर्निंग की, जो भी आप लोग मतलब कि पैसा आपके बैंक अकाउंट में भेजना चाहते हो उससे भी बहुत ही आसानी से भेज सकते हो। बाकी दोस्तों KTOL application के बारे में अगर आपको कुछ जानना है तो आप लोग जाकर उनकी वेबसाइट में उनके बारे में डिटेल ले सकते हो। बहुत ही मतलब कि बढ़िया वेबसाइट है, बहुत ही मतलब कि बढ़िया एप्लीकेशन है और एकदम जेन्युइन एप्लीकेशन है। इसका सर्टिफिकेट भी आप लोग को वहाँ पर वेबसाइट में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप लोग इनके बारे में कुछ मतलब कि कॉन्टैक्ट या फिर इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो आप लोग को इनका व्हाट्सअप नंबर और इनके टेलीग्राम का नंबर भी आप लोग को मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग जाकर के वहां पर भी इनको कांटेक्ट कर सकते हो।
और दोस्तों KTOL अब ट्विटर यूट्यूब पर भी आ चुका है, तो इनका भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
वहीं दोस्तों KTOL application का एक नया अपडेट आया है जिसमें आप लोग अब गेम्स खेल करके भी पैसे कमा सकते हो।
यहाँ पर दोस्तों आप लोग the single spin slot, lucky hash reward और हैश फन जैसे अमेजिंग गेम्स खेल करके पैसे कमा सकते हो।
तो गेम खेल के आप लोग पैसे कैसे कमा सकते हो इसके बारे में एक वीडियो है, अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हो तो उसका लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जा करके उस वीडियो को भी देख सकते हो। बाकी दोस्तों ये तो पूरा वीडियो जिसके अंदर मैंने आप लोग को बताया कैसे आप लोग घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो, पैसे कमा सकते हो। बाकी दोस्तों आप लोग भी आपकी तरफ से इस ऐप को लेकर के रिसर्च कर लें, आप लोग इसके बारे में और जानकारी ले लें, फिर आप लोग इसके अंदर अर्निंग कर सकते हो। जो भी आप लोग को मतलब इन्वेस्ट करना हो, जो भी आपको करना हो, फिर आप लोग आराम से आपके हिसाब से कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।